हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे khatti adrak यानी gulabi adrak। gulabi adrak का सीज़न जुलाई अगस्त में शुरू हो जाता है और ये सिर्फ दो तीन महीने के लिए ही रहता है। तो जब भी आपको खट्टी khatti adrak बनानी हो यानी gulabi adrak बनानी हो तो वो इसी अदरक से बनाई जाती है। तो इस, इसके लिए हमने लिया है पचास ग्राम अदरक और इसको हमने छीलना शुरू कर दिया है। वॉश करके हमने इसे छीलना शुरू कर दिया है। उसके बाद आप इसे काट लीजिए लंबे लंबे स्लाइसेस में। ये एक तरह का इंस्टेंट पिकल है, यानी कि आप इसे खाने के साथ अचार की तरह भी खा सकते हैं और ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और बहुत जल्दी बन जाती है, मुश्किल से फाइव मिनट्स में रेडी हो जाती है ये। उसके बाद आप इसमें hari mirch भी ऐड कर सकते हैं अगर आप hari mirch के शौकीन हैं, क्योंकि hari mirch भी खट्टी होके बहुत अच्छी लगेगी। तो इसको बनाने की जो विधि है वो बहुत ही सिंपल है और, और अदरक तो आप जानते ही हैं डाइजेशन के लिए अच्छा होता है। तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, खट्टा खट्टा सा और हल्का सा बड़ा चटपटा सा टेस्ट आता है जब ये बन जाती है और ये बनती बहुत जल्दी है। तो अदरक और मिर्ची कट के रेडी हो गए हैं और अब हम इसमें डालेंगे अपना इंग्रेडिएंट जो हमें डालना है वो है namak. तो namak हम डालेंगे आधा टीस्पून। आधा टीस्पून namak डाल के आप इसको अच्छे से हिलाइए ताकि ये सब में मिक्स हो जाए और इसको दो तीन मिनट के लिए आप ऐसे ही छोड़ दीजिए। इस अदरक की खासियत यही है कि ये दो तीन मिनट में ही अपना रंग छोड़ना शुरू कर देती है और पिंक कलर में आ जाती है। अब दो तीन मिनट बाद आप एक nimbu लीजिए और उसको आधा काटिए और काट के इसमें निचोड़ दीजिए। और अगर nimbu छोटा है तो ये पूरा nimbu इसमें डल जाएगा और अगर nimbu बड़ा है तो आप आधा भी डाल सकते हैं। तो हमारा ये nimbu छोटे साइज़ का है तो हम ये पूरा ही इसमें डाल देंगे। तो बस ये दो इंग्रेडिएंट ही इसमें डलेंगे और आपकी khatti adrak बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। अब इसको कुछ देर के लिए ढक के रख दीजिए, मिक्स कर कर दीजिए और ढक के रख दीजिए और दस से पंद्रह मिनट में ये बन के रेडी हो जाएगी। फ्रेश बनाइए, फ्रेश खाइए। तो ये पचास ग्राम हमने अदरक ली थी और पचास ग्राम अदरक जो है एक दो दिन के लिए बहुत है। अगर अदरक बच जाती है तो आप उसे फ्रिज में रख सकते हैं। एक बार बना के इस khatti adrak को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस, कैसी बनी ये khatti adrak और कैसी लगी आपको खाने में। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, ताकि इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस लेके मैं आपके लिए आती रहूँ। Thanks for watching guys.